Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से Awaken Brains यूट्यूब चैनल पर मैं वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में एक और अहम अपडेट के साथ। जी हां दोस्तों, यहां पे ये अपडेट फिर से है Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से और ये अपडेट है Jammu Kashmir police sub inspector की रिक्रूटमेंट के रिलेटेड। आप सब जानते हैं कि jkssb जो jkpsi की रिक्रूटमेंट कंडक्ट कर रहा है उसका ये second phase physical standard test और फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट की शक्ल में जो है वो चल रहा है। और कश्मीर डिवीजन का जो है ऑलरेडी जो है वो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट कंडक्ट हो चुका है, जिसमें टोटल जो है 250 बच्चों ने क्वालिफाई किया है। और आजकल जो है अब जम्मू डिवीजन के अंदर ये जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट है वो कंडक्ट हो रहा है, उसका आज यहाँ पे सिक्स्थ डे था और आज का रिजल्ट जो है आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पे ये रिजल्ट भी मैं डिस्कस करूंगा और उसके अलावा आज तक टोटल कितने क्वालिफाई हुए कश्मीर डिवीजन और जम्मू डिवीजन को आ, मिलाकर टोटल कैंडिडेट्स कितने बनते हैं, ये सारी बातें यहाँ होंगी। और इन फ्यूचर इस रिक्रूटमेंट में क्या होगा और कल की रिक्रूटमेंट के बाद जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसके बाद टोटल कैंडिडेट्स कितने बनेंगे, किस तरह से कैटेगरी के हिसाब किताब बनेंगे, वो सारी बातें यहाँ पे ए टू जेड बोलने वाला हूँ। आप बने रहिए इस वीडियो के साथ शुरू से लेके लास्ट तक। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह के जॉब रिलेटेड अपडेट्स को, लेटेस्ट अपडेट्स को, एजुकेशनल कंटेंट को, एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि ताकि हर लेटेस्ट अपडेट हमारे एंड से आप जो है वो आप, आपको मिले और आप मिस ना कर सको। और दूसरी बात यह है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, अंत में इंफॉर्मेशन अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ये jkssb की तरफ से जो अभी अभी लेटेस्ट रिजल्ट जो है वो पब्लिश किया गया है jkssb की ऑफिशियल वेबसाइट पे, Jammu Kashmir police sub inspector की रिक्रूटमेंट का जो पीएसटी और पीटी कंडक्ट करवाया जा रहा है उसका ये आज सिक्स्थ डे का रिजल्ट है। 18 दिसंबर 2023 का रिजल्ट है। गुलशन ग्राउंड जम्मू का ये वेन्यू है। एनेक्सचर ए के अंदर जो है ये रिजल्ट अटैच किया हुआ है। तो काफ़ी अच्छा भी लगता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने, कैंडिडेट्स ने इस पीएसटी और पीईटी को क्वालिफाई किया है। ये आप देख सकते हैं एनेक्सचर ए के अंदर सब इंस्पेक्टर होम डिपार्टमेंट और यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर है, पीएसटी पीईटी रिजल्ट है, कैंडिडेट्स जो क्वालिफाइड कैंडिडेट्स है उनका रिजल्ट है, वेन्यू गुलशन ग्राउंड है जम्मू और डेट 18/12/2023। अब यहाँ पे आप अगर नज़र मारें इस रिजल्ट को तो काफ़ी जो बड़ा यहाँ पे आज पीडीएफ हमें देखने को मिला, क्योंकि आप देख सकते हैं इसके अंदर टोटल कैंडिडेट्स जो आज क्वालिफाई करने वाले हैं मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ।
391। तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अपीयरिंग कैंडिडेट्स एटलीस्ट मैं कहूँगा हज़ार प्लस माइनस, क्योंकि मैं हमेशा बोलता ही हूँ हज़ार प्लस माइनस कैंडिडेट्स होंगे ही, मैं कहता हूँ इवन हो सकता है ज़्यादा ही होंगे। तो इतने कैंडिडेट्स तो आज होंगे ही, तभी जाके हमें यहाँ पे ये नंबर देखने को मिला है और नंबर है 391। आज कैंडिडेट्स ने लड़कों में से मेल का ही चल रहा है, अभी कल फीमेल का होगा, तो मेल के अंदर, मेल जेंडर के अंदर आज इतना ज़्यादा बच्चों ने क्वालिफाई किया है। अगर हम कुल मिलाकर डेटा को नज़र मारें, एनालाइज करें, तो यहाँ पे आप सब जानते हैं कश्मीर डिवीज़न का रिजल्ट टोटल जो है जहाँ पे अपीयर हुए थे बच्चे जो कश्मीर डिवीज़न के अंदर, हालांकि कुछ कश्मीर डिवीज़न के बच्चे जम्मू भी आए हैं, यहाँ बहुत सारे भी आ सकते हैं, ये हमने सुनने को मिला कश्मीर डिवीज़न के बहुत सारे बच्चों ने जम्मू डिवीज़न के अंदर जो है अपना पीएसटी और पीईटी जो है वो दिया है और क्वालिफाई भी किया है। ये एक jkssb की तरफ से उनको ऑप्शन दिया गया था। लेकिन जो बच्चे कश्मीर डिवीज़न के अंदर अपीयर हुए बख्शी स्टेडियम के अंदर, वहाँ ये नंबर 250 का ही रहा पीएसटी और पीईटी को क्वालिफाई करने के लिए। अब जम्मू डिवीज़न का अगर हम देखें टोटल एक से लेकर छः दिनों का आंकड़ा जो है आज का 391 मिलाकर जो है वो बन जाता है दोस्तों। यहाँ पे मैं आपको बता दूं, आप अगर फर्स्ट डे की बात करें 146 और सेकंड डे 333 कैंडिडेट्स जो हैं वो क्वालिफाई कर पाए थे, फिर 313 और इसी तरह से 335 कैंडिडेट, इसी तरह से 339 और आज जो है सिक्स्थ डे के दिन 391। तो इस तरह से जम्मू का रिजल्ट हमें कश्मीर से ज़्यादा, एक तो अपीयर भी बच्चे ज़्यादा हो रहे हैं और यहाँ पे रिजल्ट भी जो है अच्छा आ रहा है क्योंकि बच्चों ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है, हार्डवर्क किया है। तो टोटल कैंडिडेट्स जो हैं जम्मू डिवीज़न, पहले मैं बोलूँगा कश्मीर डिवीज़न के 250 बने हैं अभी तक 18 तारीख के रिजल्ट को मिलाकर मैं बोल रहा हूँ, कल का रिजल्ट अभी पेंडिंग है। और जम्मू डिवीज़न के अठारह नंबर बहुत हिस्टोरिकल नंबर है, आप सब इस नंबर को जानते भी होंगे। अठारह नंबर जो है ये जम्मू डिवीज़न के क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेट्स का नंबर बन गया है। अब अगर हम दोनों डिवीजन्स को मिलाएं, यहाँ पे 250 कैंडिडेट्स कश्मीर के और अठारह जो है जम्मू के, वो टोटल कैंडिडेट्स बन जाते हैं 2107। 2107 बच्चों ने अभी तक क्वालिफाई कर लिया है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल इंड्योरेंस टेस्ट। और कल जो फीमेल जो कैंडिडेट्स आएंगे उनका रिजल्ट के बाद भी हमें बहुत ये नंबर चेंज होते हुए देखें देखने को मिलेंगे। सवाल अब यहाँ पे ये है, अगर हम प्लस माइनस रख लेते हैं बाईस तेईस सौ के करीब, तो कहने का मतलब अभी ये जो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड ही रख लो, फॉर एग्जांपल कह रहा हूँ। अभी यहाँ पे हमें कुछ क्लियर पता नहीं है कि कौन सी कैटेगरी के बच्चे जो हैं वो कितने क्वालिफाई कर पाए हैं, क्योंकि अभी जो कैटेगरी के हिसाब से जो वैकेंसीज नोटिफाई की गई हैं अकॉर्डिंग टू जो JKSSB की एडवर्टीजमेंट में, तो वहाँ पे अभी बाइफर्केशन होगी। कंपटीशन अभी ख़त्म नहीं हुआ है, गेम अभी ख़त्म नहीं हुई है, अभी भी जो है ये जंग जारी है। अब जो है कल जब ये physical standard test, physical endurance test का रिजल्ट आएगा, उसके बाद जो क्वालिफाई कैंडिडेट्स होने वा-, वाले हैं, जिनको भी जो हुए हैं, अब वो जो एक टॉप मेरिट वाले कैंडिडेट हैं उनको तो आराम कर सकते हैं, उनको कोई परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो कहीं ना कहीं अभी ऑन एन एवरेज कहीं फंसे हुए हैं नीचे वाले मेरिट पे, उनके लिए अभी परेशानियां जो हैं वो, अ, बनी हुई हैं। लेकिन I hope कि सबके लिए वक्त अच्छा ही आए, रिज़ल्ट अच्छा ही आए, खुशियाँ ही लाए। तो ये आज का रिज़ल्ट मिलाकर मैं आपको फिर से बता दूं, यहाँ पे कश्मीर डिवीज़न और जम्मू डिवीज़न को मिलाकर हम बात करें तो 2107 कैंडिडेट्स जो हैं ये पीएसटी और पीईटी को क्वालिफाई कर गए हैं। अभी तक के लिए यही अपडेट था जो आप देख रहे होंगे। चैनल पर अगर अभी तक आप बने हुए हैं, ये वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स इन फ्यूचर भी आपको मिलते रहेंगे। और बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हर latest update, job related update, educational content, informative content आपको इसी चैनल पे इसी तरह से मिलता रहे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अपनी क्वेरी, अपना कोई भी सुझाव, कोई भी सवाल, कोई भी ओपिनियन, कोई भी सजेशन हो, वो कमेंट में लिखना ना भूलिएगा। साथ ही साथ मैंने आपको दोनों डिवीजन का रिजल्ट बताया, दोनों डिवीजन के टोटल कैंडिडेट्स बताए, ओवरऑल क्वालिफाइंग कैंडिडेट अभी भी आप स्क्रीन पर देख ही रहे होंगे। तो यही अपडेट था आज हमारे चैनल पे इस वीडियो में, और इसी तरह से हमारे साथ आगे भी बने रहिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक अपडेट के साथ। तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। All the best and God bless you all.